हेलो बच्चों, हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to another session guys. And आज हम लोग करने वाले हैं laws of motion में लास्ट सेशन, जहां पे हम पढ़ेंगे pseudo force. Pseudo force का एप्लीकेशन हम देखेंगे एलिवेटर वाले क्वेश्चंस में, साथ ही साथ इंक्लाइंड प्लेन वाले क्वेश्चंस में भी। और सबसे अच्छी बात, आपको आज डीपीपी भी मिलने वाला है। पूरे laws of motion के जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पे हम आपको आज डीपीपी देने वाले हैं बच्चों, राइट? तो yes, welcome back, welcome back. क्या बात है, क्या बात है, एनर्जी पूरी फुल है चैट बॉक्स के अंदर, है ना? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, great to see you all बेटा, great to see you all. आप मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, फील कर पा रहे हैं, है ना? कहीं पे भी कोई कमी तो नहीं है, है ना? ऑसम ऑसम, बहुत बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, है ना बच्चों? तो yes, my name is Gaurav Gupta और मैं हूं आपका physics educator. I have studied from NIT Rourkela and from past six years I am teaching the NEET aspirants, और मैं उनको उनके फिजिक्स के हर्डल को पार कराने की कोशिश कर रहा हूं बच्चों। I have mentored one lakh plus students, produce multiple AIRs and also I have qualified this GATE examination. लेकिन मैटर क्या करता है, ये सब मैटर नहीं करता, मैटर आपका प्यार और सपोर्ट करता है, जो हमेशा मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा, राइट एवरीवन? तो चलिए टेलीग्राम ग्रुप को हमारे आप ज्वाइन कर सकते हैं, Unacademy NEET toppers, T dot M E के बाद Unacademy NEET Toppers. ये चैनल का सिर्फ नाम नहीं है बल्कि स्टेटमेंट है, राइट एवरीवन? ये टॉपर्स टॉपर्स यहाँ पे पढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि जो बच्चा आज इतना नहीं है वो टॉपर नहीं बनेगा, हर कोई टॉपर बनेगा। एंड यस, यहाँ पे स्लोगन ही यही है, हर एस्पिरेंट बनेगा टॉपर, राइट एवरीवन? तो यस, ये चैनल आपका है बेटा, Unacademy NEET Toppers, इसको आपको सब्सक्राइब करना है। आपका चैनल है, आप इसके सितारे हो, यहाँ पे जो सितारे पाए जाते हैं वो आप हो। फटाफट सब्सक्राइब कर लो, देख लो यार अपने चैनल को हर कोई सब्सक्राइब करता है, एक अकाउंट नहीं, दो अकाउंट नहीं, तीन तीन चार चार अकाउंट से करता है। आपको भी ये काम करना है बच्चों, फटाफट सब्सक्राइब करिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। और बच्चों फ्री में तो आपको हम सब कुछ दे रहे हैं, यूट्यूब पे स्पेशल क्लासेस पे ढेर सारी क्लासेस चल रही हैं। बट स्टिल अगर आपको लगता है कि आप अपने प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं पीछे रह रहे हो, आपके डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, आप एजुकेटर के साथ इंटरैक्ट नहीं कर पा रहे हो, या फिर कोई भी इशू, तो वो सारे इशूज अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आके खत्म हो जाते हैं। एंड यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, आप इंटरैक्ट कर सकते हो अपने एजुकेटर के साथ, लाइव पोल्स मिलेंगे आपको लीडर बोर्ड के साथ साथ। तो लाइव पोल में क्या होता है, अब यहाँ पे तो आपको हम सिर्फ क्वेश्चन दे देते हैं, आप सॉल्व कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं हमें नहीं पता होता, राइट? बट यहाँ पे आप जब पोल करते हो तो हमें पता चलता है कितने बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, आपको भी फील आती है कि आपने सही किया गलत किया। लीडर बोर्ड में आपको नाम भी देखने को मिलता है, तो एनकरेजमेंट भी मिल जाती है बेटा। टेस्ट सीरीज और एनालिसिस भी मिलती है आपको यहाँ पे। और सबसे बड़ी बात, live doubt clearing session plus पे हर तीन सेशन के बाद चौथा सेशन डाउट क्लियरिंग का होता है, जिसमें आप सिर्फ अपने डाउट्स पूछते हैं और टीचर अपने आपके डाउट क्लियर कर देते हैं। तो जिसने आपको पढ़ाया अगर उसी ने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए तो फील बहुत अच्छे लेवल की, अलग लेवल की आ जाती है, राइट एवरीवन? तो ये हमारा प्लेटफॉर्म है, इस पे आप पढ़ सकते हैं बच्चों। This is only meant for studies और बहुत ही अमेजिंग प्लेटफॉर्म है जिसमें हमारी पढ़ाई होती है।
अमेजिंग टीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। मैं और गरिमा मैम भी अपना बैच लेके आने वाले हैं। We are taking special classes as well and rest of the teachers are also just amazing at Unacademy, आपको वो पता है ऑलरेडी, राइट। तो बच्चों अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना तो क्या करना है, ऐप इंस्टॉल करो, ठीक है। उसके बाद आप प्लस में क्लिक करो, प्लस में क्लिक करने के बाद नीट यूजी में क्लिक करो, गेट सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा। वन ईयर का subscription thirty four thousand six fifty rupees after discount and two year का सब्सक्रिप्शन फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज का है। हाँ, यहाँ पे सिक्स मंथ्स का भी ऑप्शन है। जो बच्चा चाहता है कि सर अभी तो मेरे पास छह सात महीने तैयारी करने को, मैं सिक्स मंथ्स का लेना चाहता हूँ, तो बच्चों twenty five thousand two hundred, twenty five thousand two hundred में सिक्स मंथ्स का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप उसमें ये कोड लगा दो जी जी लाइव, है ना, जी जी लाइव, जी जी सर से लव आप ऑलरेडी करते हैं, अगर आप लाइव भी कर दें तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा टेन परसेंट का, राइट एवरीवन। तो ये डेफिनेटली आप बेटा ले सकते हो जी जी लाइव कोड लगा के। साथ ही साथ आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन है। आइकॉनिक में आपको पर्सनल मेंटर मिल जाते हैं, पर्सनल कोच कह सकते हैं आप, जो आपका स्टडी प्लानर बनाएंगे और आपको टाइम टू टाइम गाइड करेंगे आपकी प्रिपरेशन में, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, सबसे अमेजिंग चीज तो यही है। क्या कहते हैं यार, how are you Gauravacharya. हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद, एक नया है ना तुमने मुझे नाम दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हारा गौरवाचार्य। ये क्या है बच्चों, ये पूरा का पूरा स्केड्यूल है और सारी क्लासेस, सारी क्लासेस हमारी स्केड्यूल के हिसाब से ही होती हैं। फटाफट अपन शुरू करते हैं। देख लो आज कौन सा डेट है, आज डेट के हिसाब से सब कुछ सही चल रहा है तो देख लो आज ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर है, है ना। आज मूविंग चार्जेस मैग्नेटिज्म का पार्ट फाइव होगा, कितने बजे, सिक्स पी एम को इसी चैनल पे। और laws of motion का आज आखिरी पार्ट हो रहा है, fourth part, pseudo force, DPP भी मिलेगी, अमेजिंग कंसेप्ट भी मिलेंगे। और ये क्लास हो रही है फोर पी एम को। कल का सेशन भी आप देख सकते हैं, कल मैग्नेटिज्म एंड मैटर नया चैप्टर, नया चैप्टर कल ट्वेल्थ में भी स्टार्ट हो रहा है और नया चैप्टर कल इसमें भी स्टार्ट हो रहा है इलेवेंथ में, फ्रिक्शन फोर्स, है ना। तो आ जाना कल भी चार बजे और छह बजे। चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं, सारा स्केड्यूल आपके पास है, मैंने हर जगह आपके साथ शेयर ऑलरेडी कर रखा है, है ना। शुरू करें, क्या कहते हो बेटा, शुरू करें क्या? आज क्विज नहीं है, आज डीपीपी है। सैटरडे को क्विज कराऊंगा, ठीक है। सैटरडे को जो वीकली टेस्ट होगा वो अनअकैडमी क्विज पे करने का प्लान है। If something, मतलब एवरीथिंग गोज राइट तो वो हम करेंगे बेटा, ठीक है। स्क्रीन पे थोड़ा बड़ा कर लेंगे उसको ताकि आसानी से आपको दिख जाए और फील में कोई भी कमी ना रह जाए। आओ बच्चों समझते हैं जरा ये pseudo force आखिर होता क्या है। सूडो का मतलब क्या होता है बच्चों, any idea? Pseudo, what do you mean by pseudo? Pseudo मतलब इमेजिनरी, है ना। सूडो का मतलब होता है इमेजिनरी, शायद वो चीज वहां पे नहीं है बट फिर भी है, है ना, ऐसा कुछ इमेजिनरी फोर्स। तो ये इमेजिनरी फोर्स किसने इमेजिन किया, क्यों इमेजिन किया, उसको आखिर जरूरत क्या पड़ी थी इसको इमेजिन करने की, ठीक है। तो ये सारी चीजें बच्चों हम अब यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
सबसे पहले pseudo force की कहानी समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा दो टाइम के फ्रेम ऑफ रेफरेंसेस होते हैं, ठीक है। Frame of reference F O R कितने टाइप के होते हैं बेटा? जनरली हम बोलते हैं दो टाइप के फ्रेम ऑफ रेफरेंस होते हैं। पहला होता है आपका इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस बेटा, और दूसरा होता है आपका non inertial frame of reference, ठीक है, non inertial frame of reference. Inertial frame of reference एक ऐसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है जो कि एक्सेलरेट नहीं करता है, इसका एक्सेलरेशन अगर जीरो है, ठीक है, नॉन एक्सेलरेटिंग फ्रेम, ऐसा फ्रेम जो एक्सेलरेट नहीं कर रहा उसको हम इनर्शियल फ्रेम कहते हैं, ठीक है। और अगर वो एक्सेलरेट कर रहा है, उसके पास कुछ एक्सेलरेशन है, it is having some particular acceleration, तो वो नॉन इनर्शियल फ्रेम हो जाता है। एक बहुत अच्छी बात आपको बताता हूं, ये जो फॉर्मूला आप लिखते हो ना बेटा, F equal to M A, मान लो एक ब्लॉक है, ठीक है, इसके ऊपर मान लो कोई फोर्स लग रहा है, आपसे पूछा गया बताओ बेटा इसका एक्सेलरेशन कितना है, तो कैसे निकालते हो? इस फॉर्मूले से निकालते हो बेटा आप, है ना, इसी फॉर्मूले से निकालते हो। हमारे यहाँ तो इसी से निकालते हैं, तुम्हारे यहाँ भी ऐसे ही निकालते होंगे। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात मैं आपको बताता हूँ, ये जो फ्रेम का जो मतलब ये जो फॉर्मूला है आपका, ये सिर्फ और सिर्फ इनर्शियल फ्रेम्स पे ही एप्लीकेबल है। इसका मतलब क्या हुआ? इनर्शियल फ्रेम पे एप्लीकेबल है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि अगर मैं इस बॉडी को ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, ग्राउंड को हम इनर्शियल मान लेते हैं, है ना बेटा, अगर मैं इसको ग्राउंड के रिस्पेक्ट में एनालाइज करना चाहता हूं तो मैं definitely F equal to M A लिख के इसका एक्सेलरेशन निकाल लूंगा, कोई परेशानी की बात नहीं होने वाली है, ठीक है। समझ में आप बात आई गई? अरे मैंने कुछ नया नहीं बताया नमूनो, ये फॉर्मूला आपको ऑलरेडी पता है एंशिएंट सिविलाइजेशन से, है ना, गुरुकुल में पढ़ाया गया बरगद के पेड़ के नीचे, तुम्हें पता ही है ये तो F equal to M A होता है, है ना। इसके अलावा बस मैंने तुम्हें ये बताया कि ये तभी वैलिड है ये फॉर्मूला जब इनर्शियल फ्रेम दिया हो, यानी कि आप ग्राउंड के रिस्पेक्ट में या फिर किसी ऐसे फ्रेम से उसको एनालाइज कर रहे हैं जो कि एक्सेलरेट नहीं कर रहा। लेकिन लेकिन अगर इसी चीज को लेट से यहाँ पे एक ब्लॉक है बेटा, इसके मोशन को आपको एनालाइज करना है, इसके मोशन को आपको एनालाइज करना है, और आप एक ऐसे फ्रेम पे जाके बैठ गए जो कि एक्सेलरेट कर रहा है। सोचो इसके अंदर तुम बैठे हुए हो और यहां से इसकी तरफ देख रहे हो, ठीक है। ये जो फ्रेम है बेटा, लेट से इसका एक्सेलरेशन है a, it has an acceleration of a. अब बताओ ये कैसा फ्रेम हो गया? ये फ्रेम हो गया नॉन इनर्शियल। अगर नॉन इनर्शियल फ्रेम हुआ, अगर नॉन इनर्शियल फ्रेम हुआ ना, तो इस फ्रेम के रिस्पेक्ट में अगर आप एनालाइज करते हो तो इस बॉडी पे एक नया फोर्स लगाना पड़ता है जिसे हम कहते हैं pseudo force. क्या कहते हैं बेटा उसको? हम pseudo force कहते हैं। तो नॉन इनर्शियल फ्रेम से अगर आपको किसी भी चीज को एनालाइज करना है तो आपको pseudo force लगाना पड़ता है। pseudo force है तो उसके पास एक डायरेक्शन होगी, उसके पास एक मैग्नीट्यूड होगा। pseudo force का डायरेक्शन जो इस बॉडी पे लगेगा वो एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम के ऑपोजिट होता है। ध्यान से सुनते जाओ, pseudo force की डायरेक्शन एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम के ऑपोजिट, यानी कि इस तरफ, ये देखो pseudo force लग गया, लिख लो इस बात कहीं पे आप, ठीक है, फटाफट लिख लो बेटा, क्वेश्चन करने में ज्यादा फील आएगी, पहले तो आप पढ़ो इसको।
अगर एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम राइट की तरफ है तो pseudo force की डायरेक्शन किधर होगी बच्चों? लेफ्ट की तरफ होगी। और pseudo force का जो मैग्नीट्यूड होता है बच्चों वो होता है मास ऑफ बॉडी, है ना, mass of body multiplied by acceleration of frame. क्या बात समझ में आ रही है? pseudo force का डायरेक्शन किधर होगा बताओ? Opposite to acceleration of frame होगा। और उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? Mass of body multiplied by acceleration frame. कब लगाएंगे आप pseudo force? जब आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस जहां से आप उसको एनालाइज कर रहे हैं वो एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, यानी कि non inertial frame of reference है। अगर नॉर्मल फ्रेम ऑफ रेफरेंस हुआ ऐसा वाला, ऐसा वाला, है ना, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस, तो कोई pseudo force लगाने की जरूरत नहीं है, चुपचाप laws of motion लगाओ और आगे बढ़ो। और एक और चीज मैं तुम्हें बता दूं कि यहाँ पे हम net force equal to zero लिखते हैं। जब आप pseudo force लगा लेते हो ना तो net force equal to zero करना होता है। अभी आपको फील पूरी पूरी आ जाएगी, एक क्वेश्चन अभी कराऊंगा लिफ्ट वाला, पूरी पूरी फील आ जाएगी। ये भी समझाऊंगा कि तुम लिफ्ट में जब गए होगे तो तुम्हारे साथ ऐसा एक्चुअली हुआ होगा। देखो कई बार आप लिफ्ट पे जाते हो ना तो कई बार आपको थोड़ा हल्का सा फील होता है, है ना, लाइट सा फील होता है, गुदगुदी सी होती है। और कई बार ऐसा फील होता है कि आप भारी से हो गए हो, है ना, बहुत जोर से लगता है कि मेरा वजन बढ़ सा गया है, काफी ज्यादा फोर्स लग रहा है मुझ पर। होता है क्या? होता है कई बार लिफ्ट में, स्पेशली जब वो या तो स्टार्ट हो रही होती है और या तो तब जब वो रुकने वाली होती है। मान लो स्टार्ट हुआ ग्राउंड फ्लोर से, तो स्टार्ट होने के बाद आपको थोड़ा सा हैवी सा फील होता है, और जब वो रुकने वाली है लेट से फोर्थ फ्लोर पे जाके, तो रुकने से जस्ट पहले आपको थोड़ा हल्का सा फील होता है। ये सब pseudo force का कंसेप्ट है बेटा। सबसे पहले बताइए क्या बात समझ में आ गई है? सर ने क्या क्या बताया है? अगर, अगर ग्राउंड फ्रेम से देखा जाए तो क्या pseudo force लगेगा? नहीं लगेगा। नॉर्मल आप जैसे क्वेश्चन आज तक सॉल्व करते आए हैं वैसे ही देखेंगे। अगर बॉडी का यानी कि फ्रेम का एक्सेलरेशन जीरो है, अगर फ्रेम का एक्सेलरेशन जीरो है तो pseudo force होगा क्या नमूनो? नहीं होगा। लेकिन अगर फ्रेम के पास कोई एक्सेलरेशन है, अगर फ्रेम पे कोई एक्सेलरेशन ऑलरेडी है तो जरूर pseudo force लगता है। pseudo force बॉडी पे जो लगता है वो कौन सी डायरेक्शन में लगता है? एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम के ऑपोजिट लगता है, और इसका मैग्नीट्यूड होता है बेटा mass of body into acceleration of frame. दिल दे दो जरा, फिर देखो फील कैसे कराता हूं, है ना। तुम मुझे दिल दो मैं तुम्हें फील दूंगा। यार नया नया बनता जा रहा है हर बार आजकल, देख रहे हो बेटा। तुम मुझे दिल दो मैं तुम्हें फील दूंगा। आहा हा, मजा आ गया सर, फील तो पूरी पूरी आ गई। आओ बेटा अब जरा ये लिफ्ट वाला केस समझते हैं, ठीक है। ये लिफ्ट वाले केस में आखिर क्या क्या चीजें होती हैं, ठीक है, आओ जरा देखें। अच्छा तुम्हें मैं एक चीज बता रहा था, आज थोड़ी क्लास कंसेप्चुअल है तो ध्यान से सुनते जाना। तुम्हें मैंने एक दिन चीज, चीज बताई थी कि आप जो फोर्स लगाते हो किसी सरफेस पे, सरफेस भी वही फोर्स आप पे लगा देता है, सुना है ना तुमने? तो एक्चुअली एमजी और नॉर्मल एक्शन रिएक्शन नहीं होते। ऐसा नहीं है कि आपने एमजी लगाया तो नॉर्मल भी एमजी ही लगाएगा।
आप जो फोर्स लगा रहे हो ना सरफेस पे, नीचे ग्राउंड पे, वो आप नॉर्मल फोर्स लगा रहे हो। जितना नॉर्मल फोर्स आप लगाओगे बॉडी भी उतना ही नॉर्मल फोर्स लगा देगी, है ना। आपने इंक्लाइन प्लेन पे देखा भी है बेटा, इंक्लाइन प्लेन पे जब आप देखोगे तो ऐसे जब ब्लॉक होती है तो हम बोलते हैं कि mg का सिर्फ एक कंपोनेंट लगता है परपेंडिकुलर टू सरफेस, जो कि होता है mg cos theta, याद आ रहा है बच्चों? और इसके ऑपोजिट लगता है हमारा नॉर्मल फोर्स। तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स क्या mg के बराबर होता है? नहीं होता। नॉर्मल फोर्स होता है mg cos theta के बराबर। याद आ रहा है बच्चों? धीरे धीरे सब कुछ रिवाइज कराते कराते आगे बढ़ा दूंगा, ठीक है? <laughs> ठीक है, ठीक है, सब कुछ समझ में आ गया? <laughs> कोई कह रहा है और कपे फटे हुए कपड़े में सिल दूंगा, <laughs> ये सही था। तुम मुझे दिल दो मैं तुम्हें फील दूंगा, और कपड़े हुए फटे हुए कपड़े में सील दूंगा, ये ये सही नहीं लगा, है ना, ये सही नहीं लगा वैसे, ठीक है, समझ में आया? नॉर्मल फोर्स और mg जरूरी नहीं है कि बराबर होंगे। अब देखना ध्यान से बेटा होता क्या क्या है, ठीक है। मान लो तुम्हारी लिफ्ट जो है वो रेस्ट पे है, रेस्ट पे है लिफ्ट, कोई एक्सेलरेशन नहीं है उसका। अब लिफ्ट के अंदर जो ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक है, वो सोचो कितना फोर्स लगाएगी नीचे की तरफ लिफ्ट की सरफेस पे, mg force ही लगाएगी, कोई एक्सेलरेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो mg force ही लगाएगी। तो देखो नीचे की तरफ क्या फोर्स लग रहा है बच्चों लिफ्ट के सरफेस पे, mg force लग रहा है। लग रहा है क्या mg force? बिल्कुल लग रहा है सर। तो अगर नीचे की तरफ mg force लगा है तो लिफ्ट भी ब्लॉक पे ऊपर की तरफ नॉर्मल फोर्स लगा देगा, और नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये भी mg हो जाएगी। तो क्या यहाँ पे n इक्वल टू mg होगा? इतनी हंसी क्यों आ रही तुम्हें? अच्छा वो कपड़े सीलने वाली बातें हैं, मतलब ठीक है, ये तो ये तो बेइज्जती हो गई, कोई बात नहीं, बदला लिया जाएगा, है ना। देखो नीचे mg, ऊपर की तरफ नॉर्मल, दोनों बराबर, n इक्वल टू mg, बहुत बढ़िया। ये तब का केस है जब लिफ्ट एक्सेलरेट नहीं कर रहा, कोई एक्सेलरेशन उसका नहीं है। अब सोचो वही ब्लॉक एक ऐसे लिफ्ट पे रखा है बेटा, ऐसे लिफ्ट पे रखा है जो कि एक्सेलरेट हो रहा है। तो अपन अलग से डायग्राम बनाएंगे फिर समझेंगे, तब जाके बढ़िया वाली फील आएगी, ठीक है। देखो फील, देखो फील, देखो मजा आएगा। लिफ्ट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया लिफ्ट, क्या बात है। लिफ्ट के अंदर ब्लॉक, ओह लिफ्ट के अंदर ब्लॉक, मास एम, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो मैंने ऐसा मान लिया कि लिफ्ट का एक्सेलरेशन बेटा ऊपर की तरफ है, लिफ्ट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है। अब सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से, ब्लॉक लिफ्ट के अंदर रखा हुआ है और लिफ्ट एक्सेलरेट हो रहा है, तो क्या ब्लॉक जिस फ्रेम में है क्या वो एक्सेलरेटिंग फ्रेम है? अरे बिल्कुल है, कैसे नहीं है, बिल्कुल है। ब्लॉक जिस फ्रेम पे है क्या वो एक्सेलरेटिंग फ्रेम है? हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है। अगर वो एक्सेलरेटिंग फ्रेम है तो क्या pseudo force लगेगा इस ब्लॉक पे? लगेगा सर, बिल्कुल लगेगा। तो बता बेटा कौन सी डायरेक्शन में लगेगा? तो अभी अभी सर ने बताया था कि अगर एक्सेलरेशन ऐसे है तो pseudo force उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लग जाता है। तो सोचो बच्चों जरा, सोचो सोचो, pseudo force पहले क्यों आया? पहले ये सोचो कि pseudo force आखिर क्यों आया।
आया क्यों आखिर pseudo force? इसलिए आया कि ये ब्लॉक जिस फ्रेम पे रखा हुआ है, जिस लिफ्ट पे रखा हुआ है, वो एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम है, और जब भी एक्सेलरेटिंग फ्रेम होता है तो pseudo force आ जाता है। pseudo force की डायरेक्शन आएगी बेटा नीचे की तरफ, क्योंकि एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ, और pseudo force का मैग्नीट्यूड होगा m into A, mass of the block multiplied by acceleration of frame. समझ रहे हो? Mass of the block multiplied by acceleration of frame हो गया। अच्छा ये ma तो pseudo force है ना नमूनो, वेट को भूल जाओगे, ग्रेविटी माता को भूल गए? नहीं भूलेंगे सर, ऐसे कैसे भूल जाएंगे, गड़बड़ हो जाएगी भूल गए तो। ग्रेविटी मैया भी तो है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे आप देखोगे तो mg force भी लग रहा है, है ना, यहाँ पे mg force भी तो है, ग्रेविटी फोर्स। बहुत बढ़िया। अब सोचो कि इस ब्लॉक ने टोटल फोर्स इस सरफेस पे, लिफ्ट के सरफेस पे कितना लगाया? mg तो वो पहले भी लगाता था, एंशिएंट सिविलाइजेशन से भाई साहब mg तो लगा रहे थे, लेकिन अब उन्होंने ma भी लगाया, अब उन्होंने ma भी लगाया, सेम डायरेक्शन में लगाया। तो जो downward force, net downward force जो ब्लॉक लगा रहा है लिफ्ट के सरफेस पे बेटा, वो है mg plus ma। आहा हा, फील आ रही है ना, फील आ रही है ना। तो जो नेट फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ वो क्या है, mg plus ma है। तो बेटा इसी के ऑपोजिट, इसी के ऑपोजिट ये जो लिफ्ट है वो इस तरफ नॉर्मल फोर्स लगाएंगे, है ना। तो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू आ जाएगी बेटा mg plus ma, m को आप बाहर ले लो, g plus a, ये देखो g plus a, ये नॉर्मल फोर्स लगेगा। सोचो तो क्या नॉर्मल फोर्स हमेशा mg के बराबर होता है? ना ना ना, ये इसके बराबर होता है, उस चीज के बराबर होता है जितना फोर्स आप लगाओगे, आप जितनी जोर से, है ना, लिफ्ट को पुश करोगे, वो भी आपको उतनी जोर से ऊपर की तरफ पुश करेगा। एक्शन रिएक्शन पेयर वेट और नॉर्मल के बीच में नहीं है, action reaction total downward force और नॉर्मल के बीच में है। वेट mg होता है, डाउनवर्ड force mg से ज्यादा भी हो सकता है, mg से कम भी हो सकता है। आपने इंक्लाइन प्लेन पे देखा है बेटा कि mg नहीं लगता नीचे की तरफ, mg cos theta लगता है। तो नॉर्मल फोर्स भी इसी को अपोज कर देता है, n equal to mg cos theta. क्या तो फील आई है, मुझे तो बहुत जबरदस्त वाली फील आ गई। तुम बताओ अपना, अपना बताओ, तुम्हें फील आ गई? यस और नो? अगर फील आ गई है तो ढेर सारे स्वैग सैल्यूट, स्वैग सैल्यूट देखे बहुत टाइम हो गया है ना, चलो ऐसे कर दो बेटा, फटाफट ढेर सारे स्वैग सैल्यूट बना दो, साथ साथ में दिल बना दो तो बोनस हो जाएगा, बहुत अच्छी बात है। आइए बेटा आगे बढ़ते हैं, बात समझ में आ गई ना? M into G plus A हो गया आपका आंसर। अच्छा, अब मैं चाहूँ तो इसमें न्यूमेरिकल बना दूंगा, टाइम पास न्यूमेरिकल्स बनते हैं। देखो टाइम पास न्यूमेरिकल ऐसे बनते हैं, देखो यहाँ पे एक ब्लॉक हुआ करता था वंस अपॉन अ टाइम, यहाँ पे एक ब्लॉक हुआ करता था जिसका मास हुआ करता था टेन, टेन के जी इसका मास हुआ करता था।
इसको किसी शरारती तत्व ने ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर दिया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। बताओ नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी आएगी, बताओ नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी आएगी, क्या बोलोगे? नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी आएगी, क्या बोलोगे बेटा? देखोगे आपकी एक्सेलरेशन तो ऊपर की तरफ है फ्रेम का, तो जाहिर सी बात है pseudo force तो नीचे की तरफ हो जाएगा। pseudo force की वैल्यू क्या होती है? Mass of body into acceleration of frame. Mass of body 10 है, एक्सेलरेशन ऑफ फ्रेम 5 है, तो 50 न्यूटन हो गया। बहुत बढ़िया सर। इसके अलावा ग्रेविटी मैया को भूलना नहीं है, ग्रेविटी माता भी है यहाँ पे। ग्रेविटी माता कितना फोर्स लगाएंगी यहाँ पे? एम इंटू जी, एम है 10, जी भी है 10, 10 इंटू 10 कितना होता है बेटा? 100 हो जाता है। आंसर आ जाएगा 150 न्यूटन। और अगर कुछ नहीं करना है, बिना फील के सॉल्व करना है, तो लिख दो ये formula, mass is 10, G is 10, A is 5, 150 आ जाएगा। अदरवाइज मैं आपको एक अच्छी बात बताऊं तो laws of motion में कभी भी फॉर्मूले रट के क्वेश्चन मत सॉल्व करो, समझ के करो कि क्या-क्या हो रहा है, फोर्सेस का डायरेक्शन क्या है, किस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है। सोच समझ के करोगे तो अच्छे से कर पाओगे, और अगर चीजों को रटोगे M G plus A, M G minus A, तो गलतियां हो सकती हैं। बताइए आंसर आया 150 न्यूटन, क्या बात है, बल्ले बल्ले, है ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, फील आ गया। क्या है सर इसमें, मजाक है बिल्कुल, है ना। अच्छा, अब, अब रियल लाइफ में जानना चाहते हो ऐसा कब होता है और कहाँ होता है और कैसे होता है और क्यों होता है, जानना चाहते हो? चलो तुम्हें बताता हूँ, ठीक है। आ, लिफ्ट में गए हो कभी नमूनो? लिफ्ट में तुम बोलोगे सर बिल्कुल ही गया गुजरा समझा, मतलब है लिफ्ट कुछ अच्छा पूछते कि इंटरनेशनल फ्लाइट में गए हो कि नहीं कभी, ऐसा कुछ पूछ लेते, क्रूज में गए हो कि नहीं, लिफ्ट में गए हो कि नहीं, मतलब बताओ, रोज जाते हैं सर, क्या कह रहे हो आप। खैर तो चलो गए हो तो अच्छी बात है। तो लिफ्ट में जब आप जैसे ही चलना शुरू करते हैं, मतलब आप क्यों चलेंगे लिफ्ट में, लिफ्ट जैसे ही चलना शुरू करती है बेटा, मान लीजिए आप ग्राउंड फ्लोर पे हैं अभी, ठीक है, और आपको जाना है ऊपर, तो लिफ्ट को जीरो स्पीड से उठ के ऊपर धीरे धीरे अपनी स्पीड बढ़ानी है, तो लिफ्ट ऑब्वियसली एक्सेलरेट करता है ऊपर की तरफ। तो सोचो यही सिचुएशन बनती है क्या एक्सेलरेशन वाली, है ना, यही सिचुएशन बनती है बिल्कुल। और अगली बार जब लिफ्ट में जाओ तो थोड़ा सोचना कि ऐसा होता है, मतलब, अ, थोड़ी थोड़ी खराब क्वालिटी की लिफ्ट हो तो ऐसा ज़्यादा फील होता है, अच्छी क्वालिटी की लिफ्ट हो तो एक कम फील होता है, क्योंकि वो काफ़ी स्मूथ बना देते हैं एक्सपीरियंस को, तो कम फील होगा आपको, है ना। बट हाँ, थोड़े पुराने टाइप के लिफ्ट है तो ज़्यादा फील होता है। जैसे ही लिफ्ट चलना शुरू करेगी ना, आपको ऐसा लगेगा भाई साहब मेरा तो वजन बढ़ गया अचानक से, कुछ सेकंड के लिए ऐसा लगता है, हैवी सा फील होता है आपको। लिफ्ट आपको ऐसा लगता है ऊपर की तरफ ढकेल रही है, है ना। तो अगली बार ट्राई करना, और वो इसीलिए होता है, इसलिए होता है ये, क्योंकि लिफ्ट का एक्सेलरेशन है ऊपर, तो आप पे जो लगने वाला नॉर्मल फोर्स है वो आपके वेट से ज्यादा होता है। आपका वेट तो 100 न्यूटन है यहाँ पे, 10 केजी अगर है तो 100 न्यूटन वेट है, बट 150 न्यूटन का फोर्स लगता है ऊपर की तरफ। फील देख रहे हो? अगली बार जब लिफ्ट में जाओ तो इस बात पे बिल्कुल ध्यान देना आप लोग। एक यूट्यूब में एक वीडियो है, है ना, मैंने कभी देखा था, वो उन्होंने क्या किया, सीधा वेइंग मशीन लेके चले गए लिफ्ट के अंदर, वेइंग मशीन को रखा, उसके ऊपर खड़े हो गए। अब कंसेप्ट ऑफ वेइंग मशीन क्या होता है, वेइंग मशीन भी आपका वेट नहीं बताती, वेइंग मशीन भी नॉर्मल फोर्स बताती है। मेरी बात समझ रहे हो?
वेइंग मशीन कभी भी वेट नहीं बताती, वो नॉर्मल फोर्स बताती है। जैसे लिफ्ट कितना फोर्स लगा रहा है, तो वेइंग मशीन को जो फोर्स लगाना पड़ा है ना आपके, आपको बैलेंस करने के लिए, वो वो बताती है। तो अगर आप वेइंग मशीन लेके लिफ्ट में चले जाओ ना, तो आपको यही देखने को मिलेगा कि शुरू में ये रीडिंग थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है क्योंकि लिफ्ट ऊपर एक्सेलरेट कर रहा है, ठीक है। अब सोचते हैं कि जब लिफ्ट नीचे एक्सेलरेट करेगा तो क्या होगा, ठीक है बेटा। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है पढ़ने में आज तो, आज तो अलग ही मजा आ रहा है सर। देखो अगर लिफ्ट ने डिसाइड किया कि मुझे तो अब नीचे एक्सेलरेट होना है, मतलब बेसिकली अगर लिफ्ट मान लो ऊपर जा रही है, ठीक है, मान लो लिफ्ट की वेलोसिटी ऊपर है, कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये क्या पढ़ा रहे हैं, वेलोसिटी ऊपर एक्सेलरेशन नीचे, नमूने ऐसा हो सकता है, मैं इधर मूव कर सकता हूं और साथ ही साथ डिसेलरेट भी हो सकता हूं। मेरी स्पीड अगर कम हो रही है धीरे धीरे, देखो मैं शुरू में तेज चल रहा हूं, बाद में धीरे चल रहा हूं, तो मेरा एक्सेलरेशन पीछे की तरफ है, बट मैं आगे जा रहा हूं, है ना। तो देखो ये लिफ्ट तो ऊपर जा रही है बट ये डिसेलरेट हो रही है। सोचो एक लिफ्ट के बारे में, एक लिफ्ट की life, one day in the life of lift, ऐसा कुछ टाइटल है ना। सोचो उसके बारे में, वो बेचारी थर्ड फ्लोर पे पहुंच चुकी है, आपने बटन फोर्थ फ्लोर का दबाया है, क्या लिफ्ट समझ जाएगी कि उसे फोर्थ फ्लोर पे रुकना है? थर्ड फ्लोर के पास उसके पास कुछ वेलोसिटी है, उसको पता है कि फोर्थ में जाके रुक जाना है, तो डिसेलरेशन करना शुरू कर देगी अगर स्मार्ट लिफ्ट है तो, है ना। तो मतलब को, कोई भी लिफ्ट यार, हर लिफ्ट करेगी ऐसा, वो तो मैं सिर्फ स्टाइल मारने के लिए बोल रहा हूं। तो डिसेलरेट करना स्टार्ट कर देगी। तो हालांकि लिफ्ट ऊपर जा रही है बट डिसेलरेशन है, यानी कि एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है। अब सोचो बेटा pseudo force किधर होगा, अब सोचो किधर होगा pseudo force, अब किधर होगा pseudo force? Pseudo force होगा ऊपर, क्योंकि एक्सेलरेशन है नीचे, एक्सेलरेशन है नीचे, pseudo force होगा बेटा ऊपर, मास इनटू एक्सेलरेशन। और देखो अब आप कैसे सॉल्व करोगे, अब mg तो नीचे है लेकिन ma तो ऊपर चला गया, तो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कम हो जाएगी और आप क्या लिखोगे, mg minus ma। और ऐसा होता है बच्चों, ऐसा भी रियल लाइफ में होता है। जब आपको पता है ना कि लिफ्ट अभी रुकने वाली है, रुकने से पहले आपको बढ़िया गुदगुदी सी फील होती है, ओहो है ना, बढ़िया हल्का सा एकदम फील होता है। कभी ट्राई करना, अगली बार ट्राई करना, ग्राउंड फ्लोर पे रहोगे, ऊपर जाने वाले होगे, थोड़ा सा हैवी सा फील होगा आपको, है ना, क्योंकि उस टाइम पे एक्सेलरेशन ऊपर है लिफ्ट का, pseudo force नीचे है, आपका वजन आपको ज्यादा फील होता है। लेकिन जब आप रुकने वाले होंगे, ओ धीरे से प्यार से फोर्थ फ्लोर पे रुकने वाले हैं या कोई से अभी फ्लोर पे, तो उस टाइम पे आपको थोड़ा सा हल्का सा फील होता है, because acceleration नीचे चला जाता है लिफ्ट का, लिफ्ट को रुकना है, रिटार्ड करती है वो, डिसेलरेट करती है वो, तो एक्सेलरेशन नीचे चला जाता है, pseudo force ऊपर चला जाता है आपके बॉडी पे, और आपको वेट है ना कम हो जाता है, मतलब नॉर्मल फोर्स कम हो जाता है। किया है ट्राई? ट्राई किया है? क्या बात है, बहुत बढ़िया गुड़िया, वेरी नाइस वेरी नाइस। आजकल गुड्डू भैया बहुत फेमस है हमारी क्लास में, गुड़िया भी है, ओहो क्या बात है, कुछ बच्चे समझ गए ना, बहुत होशियार है। खैर तो बेटा देखो यहाँ पे M G minus M A अगर लिफ्ट नीचे जाती है, मतलब जाती तो ऊपर है बट एक्सेलरेट नीचे करती है, और अगर एक्सेलरेट ऊपर करती है तो क्या फॉर्मूला है बेटा नॉर्मल फोर्स का, तो है M G plus M A, ठीक है, बहुत बढ़िया, no issue sir at all. और यहाँ पे अगर कुछ नहीं करती है तो बोरिंग है, बोरिंग लिफ्ट बोलेंगे अपन इसको, है ना, एक्सेलरेशन ही जीरो है, कुछ मजा ही नहीं है इसमें, तो N equal to M G है, जितना आपका फोर्स उतना वहां पे नॉर्मल फोर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, है ना जी, आगे बढ़े, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अब मैं आगे बढ़ने वाला हूं, कुछ क्वेश्चंस कराने वाला हूं, लेकिन उससे पहले अगर लाइक्स में कमी है तो मैं नहीं करूंगा। फटाफट लाइक करो बेटा सेशन को और चैनल को करो सब्सक्राइब। फटाफट लाइक करो सेशन को और चैनल को करो सब्सक्राइब, तब जाके हम आगे बढ़ेंगे, वरना नहीं बढ़ेंगे। तुम्हें पता ही मैं घेर लेता हूं सब कुछ, है ना, घेर के खड़ा हो जाता हूँ, कुछ दिखाई नहीं देता फिर। फटाफट सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ। चलो ये सभी दिख गया तुम्हें, है ना, stationary lift, lift move upwards, lift move downwards. चलिए अब आगे जाते हैं बेटा। अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ठीक है, शानदार क्वेश्चन है, नीट में आया हुआ क्वेश्चन है। इसमें बोला गया कि अब एक नहीं बल्कि दो ब्लॉक्स हैं, ये जो लिफ्ट है वहां पे दो ब्लॉक्स हैं, एक ब्लॉक बी एक ब्लॉक ए, एक के ऊपर एक रखे हुए हैं ऐसा, ठीक है। और आपसे बोला गया कि अगर elevator shown in the figure is descending with an acceleration of 2 metre per second square, नीचे जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, एलिवेटर कहां जा रहा है बेटा, नीचे जा रहा है। तो आपसे पूछा गया है, मतलब जा कहां रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता, एक्सेलरेशन नीचे है, है ना, एक्सेलरेशन नीचे है। Mass of block is 0.5 kg, ए का जो मास है वो 0.5 केजी है। तो पूछ रहे हैं force exerted by block A on block B, A जो है वो बी पे कितना फोर्स लगाने वाला है, ये आपको बताना है। क्या फोर्स लगाता है वो, ए और बी आपस में कौन सा फोर्स लगाते हैं, टेंशन फोर्स लगाते हैं, तुम्हें पता, नॉर्मल फोर्स लगाते हैं नमूनो। कुछ बच्चे भी बोल देते हैं हाँ सर हाँ सर टेंशन फोर्स लगाते हैं, हाँ सर टेंशन फोर्स, बिल्कुल सही कह रहा सर, कभी गलत बोलते कहाँ सर आप टेंशन फोर्स ही तो लगाते हैं। अरे बेटा यहाँ कहाँ से टेंशन फोर्स लगेगा, यहाँ पे कुछ है ही नहीं स्ट्रिंग, है ना। अगर मैं कन्विंसिंग तरीके से तुम्हें पढ़ा दूं ना अभी कि टेंशन फोर्स लगाते तो मान जाओगे एक मिनट के लिए, पता है तुम्हें, ये तो हालत है। खैर <laughs> मजाक कर रहा हूँ, नहीं मानोगे, ऐसे कैसे मान जाओगे। यहाँ पे बेटा नॉर्मल फोर्स है, ठीक है, तो आपको निकालना है उन दोनों के बीच में कितना नॉर्मल फोर्स लगेगा। चलो बताओ क्या आंसर आ रहा है बेटा, चलो बताओ। टेक विथ भैया जी <laughs> it's saying 4 Newton, भाई क्या तो सही सही नाम है, मतलब बताओ। Deepali is saying normal, okay. D D कह रहे बहुत सारे बच्चे। Munna Thakur is saying none of these, Munna Thakur से एक्सपेक्टेड भी यही था, है ना, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सी और डी, सी और डी पे सबसे ज्यादा है, है ना। गुड्डू भैया कह रहे हैं डी ऑप्शन को ठोक दो, अरे वाह अरे वाह, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, डी ऑप्शन को ठोक दो, है ना, डी ऑप्शन यानी कि 4 न्यूटन। क्या बात है क्या बात है क्या बात है, बहुत बढ़िया। Happy to see, happy to see the comments from big big people. तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका बच्चों, लिखा हुआ नहीं है, मैं ही तुम्हें खुद ही बता देता हूं, है ना, 4 न्यूटन ही होना चाहिए। देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात, ध्यान से सुनना और गौर से देखना। सुनो, मैं आपको ना इसको बिल्कुल बढ़िया टेक्निक से सॉल्व कराता हूं, ज्यादा कुछ लिखने पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा, देखना, ठीक है। सोचो बच्चों, ऐसे सोचो कि अगर एक्सेलरेशन ऑफ लिफ्ट जीरो होती, यानी कि लिफ्ट रेस्ट पे होता, तो क्या यहां पे जो नॉर्मल फोर्स होता इस सरफेस पे वो ए के वेट के बराबर होता? एक क्वेश्चन हमने किया भी था पहले, है ना, जितना भी ए का वेट होगा उतना ही नॉर्मल फोर्स होगा वहां पे, अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो, तो है ना। तो बताओ कितना वेट है, 0.5 केजी। तो बेटा यहां से इसका वेट हो जाता 5 न्यूटन। और सोचो अगर एक्सेलरेशन जीरो होता लिफ्ट का, अगर वो इनर्शियल फ्रेम होता तो आपका आंसर बन जाता 5, 5 तो दिया ही नहीं है, 5 तो दिया ही नहीं है, तभी किसी ने बोला था नन ऑफ these, है ना। खैर, लेकिन क्या अब 5 न्यूटन होगा? नहीं होगा। अब क्या होगा सोचो, ये लिफ्ट तो बेटा एक्सेलरेट कर रही है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से नीचे की तरफ, तो pseudo force ए पे कौन सी डायरेक्शन पे लगेगा? ऊपर की तरफ लगेगा। अरे अभी तो देखा है नमूनो, अगर एक्सेलरेशन नीचे है तो pseudo force ऊपर होता है, pseudo force ऊपर होता है, और pseudo force का मैग्नीट्यूड होता है mass into acceleration, mass of the body is 0.5 प्यारे बच्चों, और multiplied by multiplied by multiplied by acceleration is 2, यानी कि 1 न्यूटन। अब सोचो 5 न्यूटन वेट है नीचे और 1 न्यूटन pseudo force है ऊपर, तो नॉर्मल फोर्स कितना हो जाएगा बच्चों? नॉर्मल फोर्स हो जाएगा 4 न्यूटन। नॉर्मल फोर्स कितना हो जाएगा? नॉर्मल फोर्स हो जाएगा बेटा 5 माइनस 1, यानी कि 4 न्यूटन। आंसर आ गया। कौन सी बड़ी बात है, बहुत आसान क्वेश्चन है, है ना। और कुछ बच्चे इसको ऐसे भी सॉल्व करेंगे टाइम पास करने के लिए कि सर देखो आपने बताया था कि जब लिफ्ट ना नीचे जाती है ना तो ऐसा फॉर्मूला हो जाता है sir, M G minus M A हो जाता है, तो सर तो हमने तो ऐसे सॉल्व कर लिया, इसको एम को बाहर ले लिया, 0.5 10 था जी का वैल्यू, माइनस यहाँ पे हमने लिख दिया सर 2, है ना, तो ये 8 हो गया सर, और 8 5 जब 40 होता है तो ये 4 न्यूटन हो गया। तो मैं कहता हूँ कोई बात नहीं बेटा, आप तो आपने ऐसे सॉल्व किया, अच्छी बात है, ठीक है चलेगा, इस फॉर्मूले से भी सॉल्व कर लो, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है, जैसे सॉल्व करना है। ये थोड़ा फील वाला सॉल्यूशन था, इसके लिए कुछ रटने की जरूरत नहीं थी, और ये थोड़ा रटा हुआ सॉल्यूशन है कि अगर एक्सेलरेशन नीचे होता है तो M G minus M A लिखते हैं। अरे फील आ गई, बता दो भाई साहब, फील आ गई, फील आ गई ना? अदरवाइज बिना फॉर्मूले के ऐसे समझ सकते हो जैसे मैंने आपको सॉल्व करके बताया, ठीक है। चलो अब लाइक करो सेशन को, फटाफट लाइक करो सेशन को। ऑलमोस्ट 700 के आसपास बच्चे देख रहे हैं, बट लाइक अभी सिर्फ 500 कुछ हैं, सिर्फ 500 कुछ हैं। मैं घेर लूंगा सॉल्यूशन, मैं घेर लेता हूं तुरंत, तुम्हें पता ही है। फटाफट हर एक बच्चा लाइक करेगा सेशन को और सब्सक्राइब करेगा। बेटा नीचे सब्सक्राइब का बटन है, है ना, आपका अपना चैनल है यार, आपको खुद करना चाहिए, हमें बोलने की जरूरत भी नहीं पड़नी चाहिए, बट फिर भी हम आपको याद दिला देते हैं। क्या है ना, कई बार बच्चे भूल जाते हैं, है ना, पढ़ लेते हैं चले जाते हैं, याद नहीं रह पाता कि अरे सब्सक्राइब भी करना था, चलो कल कर देंगे, कल फिर भूल जाते हैं, तो ऐसे फिर तो कैसे चलेगा। अभी के अभी लाइक करो, सब्सक्राइब करो, भूलो मत, ठीक है, और बेल आइकन भी दबा देना, ऑल बटन पे भी क्लिक कर देना, ताकि सारा का सारा प्रसाद आपको मिल जाए, प्रसाद यानी कि नोटिफिकेशन, ठीक है। आओ बेटा एक बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन सॉल्व कराऊं आपको, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन, मतलब मतलब इस क्वेश्चन से जो तुम्हें फील मिलेगी ना, वो फील लेके तुम बहुत ज्यादा खुश हो जाओगे, है ना। चलो सॉल्व करो बेटा। सबसे पहले आपको टाइम देता हूं मैं, बहुत सारा समय मैं आपको देता हूं बच्चों, फटाफट आप लोग जल्दी से एक बार सॉल्व कर लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, राइट। हाँ जी, और अगर जो भी आंसर आपको आ रहा है, जो कुछ भी आ रहा है बताओ, है ना, जो कुछ भी आ रहा है बताओ। यूट्यूब पे बहुत सोच समझ के बोलना पड़ता है। मैं कई बार बोलता हूँ जो कुछ भी आ रहा है बताओ, तो बच्चे बोलते हैं सर वॉशरूम आ रहा है जाएं। अरे वो नहीं पूछ रहा मैं, मैं पूछ रहा हूँ कौन सा आंसर आ रहा है ये बताओ। जो भी आ रहा है बताओ का मतलब है आंसर कौन सा आ रहा है ये बताओ, ठीक है। G, G cos theta, G cot theta, G tan theta, ठीक है। चलिए बताइए बेटा, तो पूछा क्या गया है वैसे यहाँ पे, With what minimum acceleration A should the wedge move so that the mass M falls freely? Mass M को जो है ना उसको फॉल फ्रीली कराना, फ्री फॉल कराना है बेटा इसका, ठीक है, फ्री फॉल कराना है इसका। तो आपको बताना है कि किस एक्सेलरेशन से वेज को हमें मूव करना पड़ेगा, किस एक्सेलरेशन से हमें वेज को मूव करना पड़ेगा, ठीक है। कमन कमन एवरीवन, सब लोग जल्दी जल्दी इसको सॉल्व करेंगे बेटा, फटाफट फटाफट सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है, मजा आएगा, अच्छा क्वेश्चन है। हाँ जी, बी, बी के साथ बहुत सारे बच्चे हैं, है ना, मैं देख पा रहा हूँ कि बी के साथ काफी सारी जनता आ, मुझे दिखाई दे रही है, right right. And D, D वाले भी बहुत सारे बच्चे दिख रहे हैं, यानी कि जी टैन थीटा वाले, है ना, जी टैन थीटा वाले भी बहुत सारे बच्चे मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, और ए वाले भी बहुत सारे बच्चे हैं। तो सबसे ज्यादा मुझे ए बी डी, है ना, A B de Villiers, A B D for A B de Villiers, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बीच में तुम क्रिस गेल को क्यों भूल गए, सी जी क्रिस गेल को क्यों भूल गए, ये तो बहुत गलत बात है यार। बहुत सही बना रहा हूं मैं आजकल, वैसे मजा आ रहा है काफी, है ना बेटा। करेक्ट आंसर है इसका सी, देख रहे हो, करेक्ट आंसर सी है। तुम सिर्फ ए बी डिविलियर्स के पीछे जाते हो, तुम्हें लगता है 360 डिग्री शॉट मारेगा, लेकिन क्रिस गेल की पावर तुम भूल गए। Chris Gayle is the correct answer, ठीक है, C is the correct answer. खैर, सॉल्व करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा तो आपको बहुत ही ज्यादा जबरदस्त वाली यहाँ पे फील आ जाएगी, ठीक है। बच्चों एक बात बताओ, है ना, ऐसे सोच के देखो कि हमें मास एम को कैसे फॉल कराना है, फ्री फॉल कराना है इसका, है ना, फ्रीली फॉल कराना है। सबसे पहले तो everything you forget, everything you forget, just draw the free body diagram of the block. क्या बनाने बोल रहा हूं मैं आपको, सिर्फ आप ये काम करो कि free body diagram of the block आप बनाओ बेटा।
चलो देखते हैं free body diagram of the block सबसे पहले हम लोग बना लेते हैं, है ना। देखो फ्री बॉडी डायग्राम अगर आप बनाएंगे, देखिएगा ध्यान से बेटा, यहीं पे बना दूं ना, यहीं पे बना देता हूं। देखो तो हमें ऐसा गिवन है, ध्यान से देखना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। हमें ऐसा गिवन है बच्चों कि ये वेज जो है वो इस तरफ आगे की तरफ जा रहा है ए एक्सेलरेशन से, सही है ना। ये वेज ए से आगे जा रहा है, ये एंगल बेटा थीटा गिवन है हमें, है ना, ये एंगल हमें थीटा गिवन है। इसके ऊपर जरा ब्लॉक भी बना लेते हैं, है ना, इसके ऊपर हम लोग जरा ब्लॉक को ड्रॉ कर लेते हैं। देखो तो ये हमारा ब्लॉक जो है वो ऐसे कुछ रखा हुआ है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसमें इंक्लाइन प्लेन का कंसेप्ट लगाओ और बताओ कि अगर mg नीचे की तरफ होगा, ध्यान से सुनना, बहुत प्यार से आराम से पढ़ा रहा हूं टाइम लेके, ठीक है। अगर इसका mg मैं नीचे की तरफ ड्रॉ करूंगा बेटा, तो mg के दो कंपोनेंट्स होते हैं ना, दो कंपोनेंट्स होते हैं ना mg के। एक कंपोनेंट आप लेते हो बच्चों perpendicular to the incline direction में, यानी कि ये वाली डायरेक्शन कह लो, और एक कंपोनेंट आप लेते हो अलोंग the incline direction में, ठीक है, एक परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन और एक अलोंग the incline. अब मुझे आप बताइए, आपको ऑलरेडी पता है वैसे तो, आप पढ़ते आते हैं ये चीजें, है ना, ये जो अलोंग the incline वाला कंपोनेंट है, ये वाला कंपोनेंट mg का, वो कितना होता है बेटा? वो होता है mg sin theta. सब कुछ बढ़िया चल रहा है क्या? बिल्कुल। कितना होता है वो? mg sin theta होता है। और ये जो कंपोनेंट होता है, ये वाला है ना, परपेंडिकुलर टू the incline वाला कंपोनेंट जो होता है ना बच्चों, वो होता है आपका mg cos theta, ठीक है। ये तो चलो mg के हमने कंपोनेंट्स ले लिए, ठीक है। अब ध्यान से देखना मेरी बात, ध्यान से सुनना मेरी बात, बात को देखोगे ऐसे सुनो, है ना। अब ध्यान से अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये बॉडी जो है, ये जो पूरा का पूरा वेज है, ये एक्सेलरेट हो रहा है। और सोचो जो ब्लॉक है वो वेज के ऊपर रखा गया है, तो क्या ब्लॉक एक ऐसे फ्रेम पे रखा है जो एक्सेलरेट हो रहा है? अरे हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है सर, दिमाग के कपाट खुल रहे हैं हमारे, है ना, सोचने का दायरा बढ़ रहा है हमारा कि भाई साहब ये जो ब्लॉक है वो एक ऐसे फ्रेम पे रखा हुआ है जो खुद मूव कर रहा है, तो मैं इसी के फ्रेम से एनालाइज करूंगा, वेज के फ्रेम से। और अगर ऐसा किया गया तो सोचो ये तो एक्सेलरेटिंग फ्रेम है, एक्सेलरेटिंग फ्रेम पे जो बॉडी रखी गई है या फिर जिस बॉडी को आप इसके रिस्पेक्ट में एनालाइज कर रहे हैं उस पर कौन सा फोर्स आएगा बेटा, बताओ कौन सा फोर्स आएगा? अगर एक्सेलरेटिंग फ्रेम है तो कौन सा फोर्स आएगा ना बोलो, nation wants to know, pseudo force आ जाएगा, pseudo force आ जाएगा। और pseudo force की डायरेक्शन, इस इस बॉडी पे जो pseudo force लगेगा बेटा, उसकी डायरेक्शन होगी एक्सेलरेशन के ऑपोजिट इस तरफ। ये देखो, ये होगा आपका pseudo force का डायरेक्शन। एम ए लिख लो pseudo force को, यही तो होता है pseudo force, mass into acceleration, है ना, मास इनटू एक्सेलरेशन, ये आपका pseudo force है एक्सेलरेशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में। अरे वाह सर, समझ आया, समझ आया, बिल्कुल समझ में आया सर, मजा आ रहा है।
अब जैसे आपने mg के दो कंपोनेंट्स लिए थे, mg sin theta और mg cos theta, ma का नहीं लोगे? Ma के साथ क्यों ऐसे छुआछूत की भावना कर रहे हो आप? नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है, है ना। जैसे आपने mg के दो कंपोनेंट्स लिए, बिल्कुल वैसे ही आपका नेक्स्ट काम होगा कि आप ma के भी दो कंपोनेंट्स लो, ठीक है, ma के भी दो कंपोनेंट्स लो। आपको एंशिएंट सिविलाइजेशन में बरगद के पेड़ के नीचे समझाया गया होगा कि अगर ऐसे दो लाइंस होती हैं तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होता है, होता है ना बेटा। तो सोचो अगर ये एंगल थीटा, ये एंगल थीटा, तो क्या मैं कह सकता हूँ ये एंगल भी थीटा होगा? देखो, अरे सेम ही बात तो है, ये ये इंक्लिनेशन है, ये हॉरिजॉन्टल है, तो इनके बीच का एंगल थीटा है बेटा। तो ये देखो, ये ये इंक्लिनेशन है और ये हॉरिजॉन्टल है, इनके बीच का एंगल भी तो थीटा ही होगा नमूनो। बात समझ में आ गई? जेड सा कुछ बनता हुआ दिख रहा है तुम्हें, जेड सा कुछ बनता हुआ, तो ये थीटा है तो ये भी थीटा है। और अगर ये थीटा है तो एम ए का इस तरफ वाला कंपोनेंट, अलोंग the incline वाला कंपोनेंट, समझ रहे हो ना, अलोंग the incline वाला कंपोनेंट कितना हो जाएगा नमूनो? ये हो जाएगा आपका एम ए कॉस थीटा। ये कितना हो जाएगा? एम ए कॉस थीटा। सही चल रहा है सब कुछ, है ना। ये एम ए था, इसका ये वाला कंपोनेंट निकाला एम ए कॉस थीटा, और दूसरा कंपोनेंट एम ए का इस तरफ आएगा, इस तरफ देख रहे हो, एम ए का दूसरा कंपोनेंट इस तरफ आएगा और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा बेटा एम ए साइन थीटा। ये तो कॉमन सेंस है, एक में आपने कॉस थीटा लिखा, कॉस थीटा उस तरफ लिखते हैं जहां पे एंगल बनता है, तो एंगल यहाँ पे बना था तो यहाँ पे हमने एम ए कॉस थीटा लिखा, यहाँ पे हमने एम ए साइन थीटा लिखा। अब बेटा बताओ फ्री बॉडी डायग्राम क्लियर हुआ क्या? एक और चीज बनाना बाकी रह गया, नॉर्मल फोर्स। इस इस ब्लॉक पे बेटा, इस ब्लॉक पे एक नॉर्मल फोर्स भी लगेगा जो वेज ने लगाया होगा, और उस नॉर्मल फोर्स की डायरेक्शन कुछ ऐसे होगी, ये इसकी नॉर्मल फोर्स की डायरेक्शन होगी। अब बताओ, चैट पढ़ूंगा मैं आपका, ठीक है, मैं आपका चैट पढ़ रहा हूं बेटा, हर बच्चा मुझे बताएगा कि क्या, क्या बात समझ में आ गई है। बहुत आसान है, है ना, बहुत आसान है। ब्राइटनेस कम कर दीजिए, ब्राइटनेस अभी भी बहुत ज्यादा है क्या? रिफ्लेक्शन सा आता है क्या? ओके, मैं कुछ करता हूं इसका, ठीक है, don't worry, I will I will do something about it. यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ इस साइड में काफी ज्यादा रिफ्लेक्शन आ रहा है, है ना, ठीक है, ठीक है, I I see that, I see that. Okay, यहाँ तक आ गया बच्चों, क्लियर है ना? बिल्कुल कुछ भी नहीं किया सर ने, सर ने बस एमजी के दो कंपोनेंट्स लिखे हैं, एमजी का एक कंपोनेंट इस तरफ आएगा एमजी साइन थीटा, एक कंपोनेंट इस तरफ आएगा एमजी कॉस थीटा। फिर सर ने ये देखा कि एक्सेलरेटेड फ्रेम है ये, एक्सेलरेटेड फ्रेम है ये, तो इसकी वजह से pseudo force आ जाएगा इस ब्लॉक पे। एक्सेलरेशन इस तरफ है तो pseudo force बेटा इस तरफ है। फिर हमने देखा कि ये जो pseudo force आया अपना एम ए, ये इसके साथ है ना, इंक्लिनेशन के साथ थीटा एंगल बनाता है, है ना, इंक्लाइन प्लेन के साथ थीटा एंगल बनाता है। तो एम ए का कंपोनेंट इधर एम ए कॉस थीटा और एक कंपोनेंट एम ए का इस तरफ एम ए साइन थीटा। कोई परेशानी की बात नहीं है, है ना। अब पढ़ना इस क्वेश्चन को ध्यान से। इस क्वेश्चन में एक लाइन लिखी है जिससे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, और वो है फॉल्स फ्रीली, फ्री फॉल, ठीक है, फॉल्स फ्रीली। बेटा मैं आपको बता दूं ये फ्री फॉल का मतलब क्या होता है।
जब कोई नॉर्मल फोर्स नहीं लगता ना बॉडी पे, जब ऐसे वाले क्वेश्चंस आपको गिवन हो और अगर फॉल्स फ्रीली लिखा है, फ्री फॉल लिखा है, तो समझ जाना कि नॉर्मल फोर्स को हमें जीरो कर देना है। कितना कर देना है बेटा नॉर्मल फोर्स को, सोच के बताओ। हमें नॉर्मल फोर्स को कर देना है बच्चों जीरो। तो अगर नॉर्मल फोर्स की वैल्यू जीरो होती है तो आप इसको कहते हैं फ्री फॉल है, ठीक है। सोचो सोचो, मैं आपको फील करा दूंगा, अगर आप चाहोगे तो मैं आपको बिल्कुल फील करा दूंगा, ठीक है बेटा। देखो ये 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 रिमोट है, इस फोन के ऊपर ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, ऐसे रखा हुआ है। बताओ ये रिमोट नीचे क्यों नहीं जा रहा? क्योंकि इस फोन ने और मेरे हाथ ने इस पे एक नॉर्मल फोर्स लगा के रखा हुआ है। तो नॉर्मल फोर्स है तो भाई साहब बढ़िया, अपनी लिमिट में है, बैठे हुए हैं आराम से। मैंने नॉर्मल फोर्स हटाया अगर, है ना, देखो हटाया तो ये नीचे गिरेगा, फ्री फॉल हो जाएगा। तो फ्री फॉल तब होता है बॉडी का जब वहां पे नॉर्मल फोर्स जीरो हो जाए। अब आपको क्या करना है, सिर्फ यही कंडीशन लगानी है, normal force zero, free fall normal force zero. अब देखो free fall normal force zero, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन डायरेक्शन देखोगे, परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन, देखो कितने फोर्सेस हैं। एक तो नॉर्मल इमेजिन किया गया था हमारे द्वारा, एक इस तरफ बेटा एम ए साइन थीटा है और एक इस तरफ एम जी कॉस थीटा है। अब सोचो अगर नॉर्मल नहीं रहे, अगर नॉर्मल जीरो हो जाए तो इसका मतलब ये वाला force will be equal to ये वाला फोर्स। बात समझ में आ रही है? अरे इस डायरेक्शन में equilibrium होगा ना नमूनो, इस डायरेक्शन में equilibrium होगा। तुम्हारा जो ब्लॉक है बेटा वो ऐसे मूव कर रहा है अलोंग the incline, ऐसे थोड़ी ना इसके अंदर घुसा जा रहा है या इसके बाहर जा रहा है। इस डायरेक्शन में तो equilibrium होता है ना परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। तो ब्यूटीफुल इक्वेशन लास्ट में क्या आ जाएगी, ये वाला फोर्स बराबर ये वाला फोर्स, क्योंकि normal force is zero, normal तो है ही नहीं वहां पे। तो आप लिखेंगे एम ए साइन थीटा जो परपेंडिकुलर प्लेन पे इस तरफ ऐसे एक्ट कर रहा था will be equal to this force which is M G का कंपोनेंट एम जी कॉस थीटा नमूनो। और आप अब देखेंगे कि मास और मास हो चुके हैं कैंसल, ए का फॉर्मूला मिल जाएगा g cos theta divided by sine theta, और cos theta by sine theta ancient civilization Gurukul में बरगद के पेड़ के नीचे आपको आचार्य ने पढ़ाया होगा कि कॉस बाई साइन कॉट होता है, साइन बाई कॉस टैन होता है, कॉस बाई साइन कॉट होता है। तो आपका आंसर आ गया g cot theta. Done and dusted. देखो कितना ब्यूटीफुल क्वेश्चन था, कितना ब्यूटीफुल क्वेश्चन था। इसमें इंक्लाइन प्लेन का कंसेप्ट भी इन्वॉल्व था, एमजी के कंपोनेंट्स लेना भी इन्वॉल्व था, pseudo force भी इन्वॉल्व था, pseudo force का कंपोनेंट भी लेना था, और यह भी समझना था कि भैया अगर फ्री फॉल लिखा है वहां पे तो नॉर्मल फोर्स जीरो होगा। कितने बच्चे समझ पाए कि आपको बहुत अमेजिंग क्वेश्चन बहुत आसानी से समझा दिया गया है, एक बहुत जबरदस्त कंसेप्ट फील करा दिया गया है। अगर आपको फील आ रही है तो मैं ढेर सारे स्वैग सैल्यूट देखना पसंद करूंगा और साथ ही साथ बहुत सारे दिल। फटाफट दे दो बेटा, फटाफट दे दो। अगर तुम्हें प-, पसंद आया ना, अगर तुम्हें फील कर पा रहे हो ना कि सर ने क्या तो पढ़ा दिया तुम्हें, क्या तो बहुत जबरदस्त चीज पढ़ा दी, तो फटाफट बेटा दिल दे दो, स्वैग सैल्यूट दे दो। देखो फ्री बॉडी डायग्राम तक तो तुम समझ ही गए थे ना, कोई इशू तो था नहीं वहां तक, है ना, कुछ भी नहीं है यार, अगर ध्यान से देखोगे कुछ भी नहीं है।
mg के दो components, mg sine theta, mg cos theta. ma के दो कंपोनेंट्स, ma का ये वाला कंपोनेंट ma cos theta, ये वाला कंपोनेंट ma sin theta. उसके बाद क्या बोलना है, नॉर्मल फोर्स जीरो, क्योंकि फ्री फॉल है। नॉर्मल फोर्स जीरो तब होगा जब ये ऊपर वाला फोर्स यानी कि ma sin theta नीचे वाले फोर्स यानी कि mg cos theta के बराबर हो जाए। तो वही किया यहाँ पे, देखो ma sin theta बराबर mg cos theta, यहाँ पे लिख लो, हिंदी में लिखते हैं ना चूंकि, ऐसे तीन डॉट्स, चूंकि नॉर्मल फोर्स is zero. अच्छा ये हो गया, आ गया आंसर, है ना। लाइक करो सेशन को, ठीक है, लाइक करो सेशन को। नॉर्मल फोर्स जीरो नहीं आया समझ में कैसे? फ्री फॉल, फॉल्स फ्रीली, अभी तो समझाया था एग्जाम्पल देके। ये देखो, ये रिमोट क्या फ्री फॉल में है? ये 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 बॉडी क्या फ्री फॉल में है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एक नॉर्मल फोर्स लग रहा है। हटा दो फोन को, नॉर्मल फोर्स जीरो कर दो, ये लो फ्री फॉल है, बंद भी हो गया इसी तुम्हारे चक्कर में, देखो, है ना। तुम्हें तुम्हें समझाते समझाते क्या क्या नहीं होता मेरे साथ, समझ रहे हो मेरी बात? अरे नमूने, ये देखो नॉर्मल फोर्स है क्योंकि मैंने लगा रखा है, तो रिमोट नहीं है फ्री फॉल में बेटा, छोड़ दूंगा तो फ्री फॉल होगा। Normal force zero, free fall. अब तो समझ में आ गया, अब तो समझ में आ गया है ना, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। तो ऐसे आप इसको सॉल्व करते हैं बेटा। जब भी फ्री फॉल ऐसे इंक्लाइन प्लेन पे लिखा रहता है उसका मतलब होता है नॉर्मल फोर्स आपको जीरो करना है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, तो अब हम आगे बढ़ेंगे बच्चों। एक बार मैं जल्दी से पानी पी लेता हूं। अब मैं आपको दे रहा हूं डीपीपी, हम्म समय है डीपीपी देने का, और डीपीपी का सॉल्यूशन सुन लो, कान खोल के सुन लो। डीपीपी का सॉल्यूशन बेटा बहुत जल्द होगा, यूट्यूब पे अगर नहीं हुआ तो स्पेशल क्लास पे होगा। देखो मैं आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं, इसीलिए मैं ये बात बोल रहा हूं। देखो यूट्यूब का स्केड्यूल ऐसा ही रहेगा जैसा गिवन है, इसमें कोई चेंज नहीं आने वाला है। अगर कल फ्रिक्शन होना है तो कल फ्रिक्शन ही होना है। अगर आप स्केड्यूल को ध्यान से देखोगे तो यहां पे कहीं पे भी डीपीपी सॉल्यूशन लिखा है क्या बेटा? नहीं लिखा है, राइट। मैं जब भी डीपीपी सॉल्यूशन लूंगा मैं आपको एडवांस में एडवांस में बता दूंगा कि इस तारीख को इतने बजे हम डीपीपी का सॉल्यूशन करने वाले हैं। और मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट प्रोबेबली हम ऐसा भी कर सकते हैं कि जो सैटरडे का हमने स्लॉट रखा है ना, सैटरडे का देखो one shot revision, weekly test, इसमें भी हम डीपीपी सॉल्यूशन डाल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे होगा। मैं आपको हर डीपीपी का सॉल्यूशन का कोई स्केड्यूल अभी नहीं है फिक्स, ठीक है, वो डिपेंड करेगा कितनी डीपीपी है, कितने क्वेश्चन है, उसके हिसाब से हम उसका स्केड्यूल बनाएंगे और आपको बताते रहेंगे। लेकिन क्लासेस का स्केड्यूल तो फिक्स है ना, कम से कम क्लासेस तो ऐसे ही होने वाली हैं। तो कल नया चैप्टर शुरू हो रहा है फ्रिक्शन फोर्स का, और कल मैग्नेटिज्म एंड मैटर, यानी कि वो जो अर्थ मैग्नेटिज्म होता है, मैग्नेटिक मोमेंट, वो नया चैप्टर शुरू हो रहा है बेटा, ठीक है। तो आ जाओ, बात क्लियर हो गई ना।
डीपीपी सॉल्यूशन के लिए तुम परेशान मत होना, ये मत सोचना कि सर पढ़ाने के बजाय डीपीपी सॉल्यूशन कराओगे तो सिलेबस कैसे खत्म होगा। जो पढ़ाने का काम है वो पढ़ाने का है, उसका स्केड्यूल बना हुआ है। सैटरडे को हमारे पास स्लॉट है, सैटरडे हमने अपना फ्री रखा हुआ है, सैटरडे को डीपीपी सॉल्यूशन कर सकते हैं। वो मैं आपको बताऊंगा कि कब कराना है। भरोसा करते हो ना यार, भरोसा बहुत जरूरी है। मुझे तुम पे भरोसा करना पड़ेगा, तुम्हें मुझ पे भरोसा करना पड़ेगा, तभी गाड़ी अच्छी से चलेगी हमारी, है ना। तो आइए मैं आपको डीपीपी के क्वेश्चंस दिखा देता हूँ। इस बार मैंने इसमें आंसर नहीं डलवाए हैं क्योंकि कई बच्चे बोल रहे थे सर आंसर पहले से ही होता है तो फिर मजा नहीं आता, तो इस बार आंसर नहीं डलवाया मैंने, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन से शुरुआत करते हुए, ठीक है, थोड़ा हाई लेवल के क्वेश्चंस तक हम जाने वाले हैं बेटा इसमें, ठीक है। ये देखते जाओ, ये सारे क्वेश्चंस आपके हैं, है ना, ये टेंशन वाले हैं, ठीक है। Tension T two for the system shown, ये सब आपसे हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है बेटा। देखते जाओ फटाफट। ये देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्प्रिंग वाला, स्प्रिंग वाला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है, कराऊंगा, सॉल्यूशन कराऊंगा, ऐसे नहीं छोड़ूंगा, don't worry, ठीक है। Man weighs 80 kg, stands on a weighing scale in a lift moving upward with uniform acceleration, समझ रहे हो, pseudo force, pseudo force का भी क्वेश्चन डलवा दिया मैंने। Block of mass M placed on smooth wedge of inclination theta, अभी जो हम कर रहे थे ना, smooth wedge of inclination theta, वैसे वाले क्वेश्चंस बेटा, ठीक है। फिर आप देखोगे यहाँ पे figure shows horizontal force F acting on a block of mass M on incline plane, what is the normal reaction. देखो फोर्स जो है ना तो ऐसे लगाया गया है ना ही ऐसे लगाया गया है, फोर्स कुछ ऐसे लगाया गया है। समझ में आ गया होगा कैसे करोगे, है ना। आपसे पूछा जा रहा है नॉर्मल रिएक्शन बताइए इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one rupees coin are put on top of each other on a table, है ना, बढ़िया बढ़िया। देखो contact force on the seventh coin counted from the bottom, बढ़िया क्वेश्चन है ये क्वेश्चन बेटा। डायग्राम क्लियर हो रहा है? डायग्राम आपको बढ़िया से क्लियर हो रहा है? देखो मैं अगर डायग्राम थोड़ा भी आपको कम क्लियर दिखाई दे रहा है ना तो मैं बना देता हूँ डायग्राम अच्छे से थोड़ा, कोई भी आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए बच्चों, है ना। इस तरफ 50 न्यूटन का फोर्स गिवन है, देखो ये 50 न्यूटन का फोर्स है, राइट। ये T1 है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करना, बहुत मजा आएगा, और मैं तो हूँ ही सॉल्व कराने के लिए, है ना। ये थीटा है, ये भी वन मीटर है, ये T2 है और ये वेट है बेटा 60 न्यूटन। करोगे ट्राई? ट्राई करोगे? प्रॉमिस करो, प्रॉमिस करो, ट्राई करोगे? सॉल्यूशन सर कराएंगे, पर ट्राई आपको करना पड़ेगा, है ना बच्चों, ठीक है। ओके, ये क्वेश्चन है। फिर ये क्वेश्चन है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है बेटा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। सोचो जो डिस्कशन सेशन होगा इसका वो कितना जबरदस्त होने वाला है, है ना। क्या मैंने सिर्फ तुम्हें पढ़ाया या क्या मैं तुम्हें प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ? प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ। पढ़ाने का स्केड्यूल दे दिया, सारा का सारा पढ़ाने का स्केड्यूल दे दिया, प्रैक्टिस के लिए पहले बता दिया करूंगा कि कब सेशन होना है। इसलिए कहता हूं एक भी सेशन मिस मत करो यूट्यूब के ऊपर, एक भी सेशन मिस मत करो, क्या पता उसमें कोई डिटेल हो, है ना। और एक और बात मैं आपको बता दूं, मैं एस एच एम करा रहा हूँ आपको स्पेशल क्लास में डेली, पता है ना बेटा आपको इसके बारे में? एस एच एम करा रहा हूँ बेटा मैं आपको डेली, रोज एस एच एम की क्लास हो रही है टू थर्टी पी एम को स्पेशल क्लास के अंदर। दो सेशंस उसके ऑलरेडी हो चुके हैं, है ना। S H M part one, S H M part two हो चुका है। अगर नहीं देखा है तो देखो और अच्छे से पढ़ाई करो। अगर एस एच एम पढ़ना चाहते हो तो बहुत अच्छा मौका है, बहुत सुनहरा मौका है आपके लिए। छः सात सेशन में पूरा लॉन्ग टर्म में जाके करा रहा हूँ, सिक्स टू सेवन सेशंस लेके पूरा लॉन्ग टर्म में। ये क्वेश्चन आपका अलग अलग था बेटा डीपीपी का। ये देखो कितना जबरदस्त क्वेश्चन है, है ना। एक स्फीयर रखा हुआ है, राइट। यहाँ पे उसके सेंटर से एक टेंशन भी लगा दिया गया, देखो ऐसे टेंशन टी। यहाँ से एक नॉर्मल फोर्स आएगा आर या फिर एन कह लो आप, यहाँ से डब्ल्यू है। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि क्या इक्वेशन बनेगा, है ना। देखो कितने जबरदस्त क्वेश्चंस दे रहा हूँ, लगो और इनको सॉल्व करो, फिर तो मैं हूं ही आपके साथ, फिर तो मैं हूं ही आपके साथ, है ना। और इसके बाद भी बेटा अगर आपको लगता है कि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से नहीं हो रही है तो चांस मत लेना प्लीज, अपने समय के साथ खिलवाड़ मत करना, ठीक है। आपके लिए तीस चालीस हजार रुपए किसी के लिए बड़ी बात नहीं होती, लेकिन अगर आप एक साल बर्बाद कर दो तो वो बहुत बड़ी बात हो जाती है। अगर आपकी तैयारी में कोई भी कमी है, है ना, आपके डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे हैं या फिर आप इंटरैक्ट नहीं कर पा रहे हो, आप लाइव पोल्स नहीं कर पा रहे हो, तो आपसे प्रैक्टिस नहीं हो पा रही अच्छे से, तो बेटा Unacademy सब्सक्रिप्शन ले लो आप। टेस्ट सीरीज भी मिलती है विथ एनालिसिस। और सबसे बड़ी बात, टीचर्स खुद आपके डाउट हटाते हैं यहाँ पे खुद। हर तीन सेशन के बाद चौथा सेशन डाउट क्लियरिंग का होता है प्लस सब्सक्रिप्शन के ऊपर, ठीक है। और इस प्लेटफॉर्म पे बेटा पढ़ाई होती है यहाँ पे, ठीक है। एंड यस, ये सारे अमेजिंग टीचर्स यहाँ पे पढ़ाते हैं। मेरा और गरिमा मैम का एक बैच आ रहा है बहुत जल्दी प्लस पे, which will be for droppers, right. And अगर आपको लेना है बच्चों तो आपको क्या करना है, Unacademy ऐप पे जाइए, प्लस पे क्लिक करिए, नीट यूजी पे क्लिक करिए, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करिए और उसके बाद जीजी लाइफ कोड लगाइए, प्यारा सा कोड आपके प्यारे से सर का, है ना। ये कोड आप लगाइए बेटा और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ से मिल जाएगा। वन ईयर का सब्सक्रिप्शन है बच्चों thirty four thousand six fifty rupees का और टू ईयर का सब्सक्रिप्शन है fifty thousand four hundred rupees का। साथ ही साथ बेटा आइकॉनिक का भी ऑप्शन है। आइकॉनिक में क्या होता है, आपको पर्सनल कोच मिल जाते हैं, वो आपको बताएंगे कि कब कैसे पढ़ना है, स्टडी प्लानर देते हैं पूरा का पूरा। तो इसीलिए नेचुरली प्राइसेस ज़्यादा है, fifty eight thousand five hundred and ninety thousand है बेटा यहाँ पे, बट वही है, है ना, टेन परसेंट डिस्काउंट है if you apply the code G G live. अगर आपको लगता है आपको एक कोच की जरूरत है जो आपकी लाइफ में रहे और आपको अच्छे से पूरे लास्ट तक, है ना, बोलते हैं ना उंगली पकड़ के लेके जाए, तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, संकोच नहीं करो इसमें, ठीक है। तो these are the details of this. और बेटा फाइनली चैनल किसका है बच्चों, हमने आपसे क्या मांगा है, फाइनली सिर्फ एक लाइक मांगा है और एक सब्सक्राइब मांगा है, तो कर दो बेटा, ठीक है, दिल खोल के कर दो। हम भी आपको दिल खोल के पढ़ा रहे हैं, पूरा कंटेंट फ्री में दे रहे हैं, दिल खोल के आपको भी क्या करना है, एक सब्सक्राइब बटन दिख रहा है आपको नीचे, उसको क्लिक कर देना है, लाइक बटन को क्लिक कर देना है और बेल आइकन दबा देना है, नहीं इधर है सॉरी, बेल आइकन दबा देना है। बेल आइकन दबाने के बाद ऑल का ऑप्शन आएगा, वो भी दबा देना है, ठीक है।
राइट एवरीवन, आप जो लिखते हो नहीं आता पीडीएफ में बेटा, मुझे पता है, I am working on that, ठीक है। तो, अ, नोट्स कहाँ पे मिलेंगे, डीपीपी कहाँ पे मिलेगी? इसी सेशन के नोट्स के अंदर डीपीपी होगी और वो मैं आपको दे दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी, जिसका नाम है feel with Gaurav sir, join कर लो आप, या फिर Unacademy NEET Toppers का जो टेलीग्राम ग्रुप है, अब मैं वहां पे भी डीपीपी मैंने डालना चालू कर दिया, ठीक है, नोट्स डालना, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ये चैनल्स भी हमारे चेकआउट करो बच्चों, ठीक है। और यार फाइनली है ना, जीजी लाइफ कोड लगा के आप डिस्काउंट ले सकते हो। बट यार देखो, तुम्हें कंटेंट बहुत ज़बरदस्त लेवल का मिलना शुरू हो गया है इस चैनल पे और लगातार मिलता रहेगा, चाहे वो इलेवेंथ की बात कर लो, चाहे वो ट्वेल्थ की बात कर लो। कोई क्रैश कोर्स टाइप का कोर्स नहीं करा रहा मैं आपको, अभी क्रैश कोर्स का सही समय नहीं है बेटा, क्रैश कोर्स तो आप लास्ट में करते हो, अभी तो मैं आपको लॉन्ग टर्म में करा के भी सिलेबस टाइम पे करा के दे रहा हूँ। ये, ये होना चाहिए, ये जज्बा होना चाहिए, है ना। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में। आज हम लोग करने वाले हैं मैग्नेटिक इफेक्ट्स का पार्ट फाइव, जहां पे हम देखेंगे साइक्लोट्रॉन भी देखने वाले हैं बेटा, ठीक है, और साथ ही साथ force on a current carrying conductor, right. दिल खोल के देखो, हाँ वो था ना वो हनुमान जी ऐसे राम और सीता दिखाई देते थे, ऐसा कुछ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बच्चों, bye bye everyone, bye bye from your Acharya, right, bye bye, see you soon, have a nice day.